वेल्कम बैक टू माई चैनल देव वाइटी आई होब आप सब लोग अच्छे है यह है नौइस कलर फिट कैलिवर स्मार्ट वाच इसका फूल स्पेसिफिकेशन्स और डेलाइट में यह वाच कैसे दिखता है यह जानने के लिए आज का वीडियो आप लोगों को पूरा जरू सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो यह है नौइस कलर फिट कैलिवर स्मार्ट वाच यह पूरा प्लास्टिक से ही बना हुआ है आप लोग गौर से देखिए इसका जो पीन है यह सिर्फ मिटल का है और बाकी पूरा बॉडी यह प प्रफिट का क्वालिटी है और बहुत अच्छा है यह आप देख लीजिए और इसका पीछे में अब देख रहे हैं जो हाट रेट सेंसर उसके बाद आई पी सिस्टेट का रेटिंग है उसके बाद बोडी टेमपर जल का सेंसर का लोगो है उसके बाद इस्वीड का लोगो है उसके बाद कालारफिट कैलीबर लिखा हुआ है और जो 1.69 इंच टीफटी है यह उसमें मेंसल किया हुआ है तो चलिए फटा-फट इस वाच को अन कर लेते हैं हम लोग करो के दंच नियुका है कर दो आए दाबने से यह कुछ इस तरह से आते है और सकती को अगर लोग परस करते हosureं तो देखिए 1 और 3-4 निकीग पंच्वान और इस सकेदान का रहा है। तो यह मैंने सेट किया है इसलिए पहले आया है। अब दूसरा आएगा। दूसरा आएगा। और तीसरा आएगा। और जाओता आएगा। तो पुछवा स्कीन के तुछिए आएगा। इसमें आप कोई भी स्लेट कर सकते हो मल लीज़े मैंने यही स्लेट कर लिया और इसमें बहुत सारे कस्टम watch faces है जो इसका जो एप है उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं अजुआ इसका जो स्क्रीन है वह ऊपर से स्वाप करने से नोटिपिकेशन जो है वह आएगा नीचे से स्वाप करने से आपका जो है यह सब सेटिंग वेगर आएगा ठीक है उसको साइड से स्वाप करने से activity का ट्रैकर आएगा पर स्वाप करने से हर्डेट का मोनेटरिंग सिस्टेम आएगा पर से एक लगा ट्रेक किया तो stress आएगा उसके बाद breath merit M G M S इस्टेम आएगा वर सुके बाद music control जो है हो आएगा और उसके बाद फिलसे screen आजाता है इसके जो crown है उस crown को आप और एक बार ज्यादा दबाया तो आपका ऐसे इसमें स्कीन आएगा जो पहले है noise है उसके बाद clock आएगा उसके बाद आएगा workout उसके बाद आएगा स्पोर्ट रेकॉर्ड ठीक है उसके बाद आएगा वेदर उसके बाद म्यूजिक उसके बाद ब्रेट रिवाइंडर फ्रस्ट लाइट वाच फेसल एंड सेटिंग का उप्शन इसमें आएगा तो यह noise का जो basic features है वह है और जो noise health है इससे आप activities, sleep, spo2, heart rate, body temperature और स्टेज्ट जो भी monitoring system है वह साब इसमें monitor कर सकते हो direct sunlight में इस watch का जो visibility है वो कुछ इस परकर से आता है visibility अच्छे तो नहीं कह सकते है लेकिन हाँ यह चल जाता है तो आप भी देख लिजिए इसका जो direct sunlight में जो visibility है वो ठीक ठाक ही है नहीं खड़ाब है नहीं बहुत अच्छा है तो इससे काम चल जाएगा ठीक है जो आप जो इसका जो रिस्ट एक है वह भी बहुत सब्सक्राइब हो जाता है तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगले वीडियो में आपके साथ जरूर मुलाकत होगी तब तक के लिए बाइबाइबाइब टेक क्यार जाहिंद और बंदे माताराव